उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के बाद बीजेपी ने आखिरकार शपथ ग्रहण के लिए शुभ मुहूर्त तो निकाल लिया, लेकिन अभी तक मुख्यमंत्री के नाम पर सस्पेंस बरकरार है। 11 मार्च को बीजेपी को जनादेश मिलने के बाद से ही सीएम पद की उम्मीदवारी को लेकर कई दिग्गजों के नाम सामने आ चुके हैं, लेकिन आखिरकार अब बीजेपी ने सस्पेंस से पर्दा उठाने के लिए 18 मार्च यानी कल की तारीख तय की है। इस दिन बीजेपी को बम्पर वोटों के साथ यूपी के दिल में बैठाने वाली जनता को अपने मुखिया का नाम मिल जाएगा। इस बीच सीएम की रेस में सबसे आगे बताए जा रहे केंद्रीय मंत्री मनोज सिन्हा ने कहा कि मैं रेस में नहीं हूं और कौन रेस में है इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं। वहीं पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को रिपोर्ट सौंप दी गई है और विधायकों की बैठक के बाद सीएम की तलाश खत्म हो जाएगी। सीएम का नाम सामने आने के बाद लखनऊ में 19 मार्च को शाम 5 बजे शपथ ग्रहण समारोह होगा। लखनऊ के जिला प्रशासन ने इस समारोह के लिए स्मृति उपवन का नाम सुझाया है, हालांकि अभी तक इसकी पुष्टि नहीं की गई है। तो यहाँ बीजेपी के दिग्गज तो चेहरों ने तो अपने आप को सीएम की रेस से बाहर कर दिया है, लेकिन यूपी के तख्तो ताज पर कौन बैठेगा इसका फैसला तो 18 मार्च को बीजेपी के विधायक ही करेंगे। देखते रहिए DB Live.